ये देखिएगा आज फिर हम लेकर के आ गए हैं एक यूनिक सी रेसिपी जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है, तो फुल वीडियो देखिएगा। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki rasoi में। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। तो ये हमने ले लिया है कटहल, 250 ग्राम कटहल है हमारा। तो इसे हमने छील कर बढ़िया से काट लिया है और धुल भी लिया है। तो हमने इसीलिए ये सब कर लिया है जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो चलिए दो प्याज ले लेने हैं, एक थोड़ा सा छोटा है एक बड़ा है थोड़ा सा। तो देखिए जड़ इसकी लगी रहने देंगे हम, ये देखिए। और अब हम क्या करेंगे, ग्रेटर ले लेंगे, ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे, क्योंकि प्याज अगर पीस कर डालते हो तो बहुत ज़्यादा पानी उसमें निकल आता है, जूस निकल आता है। और ग्रेट करके डालते हो, देखिए हम कैसे डालने, हमें कैसे डालना है, तो ग्रेट कर लेना है इस तरह से। तो देखिए वो चॉप उससे बढ़िया सा ग्रेट नहीं हो रहा था तो हमने बड़ा ग्रेटर ले लिया है। ये देखिए इस तरह से हम सारे प्याज को हम ग्रेट कर लेंगे अच्छे से। फुल वीडियो देखिएगा तभी आपको समझ में आएगी ये रेसिपी। तो देखिए इस तरह से ग्रेट कर लिया है। अब हमें करना क्या है, कौन सा प्रोसेस करना है, ये देखिए इस तरह से हमने ले लेनी है एक छन्नी स्ट्रेनर। इसमें क्या करेंगे, प्याज का जो जूस होता है उसको छान देंगे। देखिए बिल्कुल हमें नहीं निचोड़ना है, यानी बिल्कुल बिल्कुल नहीं कस के दबा के प्रेस करना है, लेकिन हाँ काफ़ी मात्रा में इसको जूस जो निकलेगा वो निकाल देना है। हल्का सा मॉइस्चर रहना चाहिए प्याज में, बहुत ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि ये प्याज जो होता है, प्याज का जो जूस होता है, इसको जब हम फ्राई करते हैं इसमें फ्राई करने में बहुत टाइम लग जाता है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि सब्जी बनने में बहुत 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 ज़्यादा टाइम लगता है। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए जूस निकल गया है, पूरी तरह से जूस नहीं निकला है मगर काफ़ी हद तक निकल गया। तो उसमें ले लेंगे हम ऑयल, तो दो बड़े स्पून ऑयल ले लेंगे, हरी सॉरी हाफ स्पून ले लेंगे धनिया, साबुत धनिया, जीरा ले लेंगे साबुत, और ये हमने फ्राई कर लेना है। उसके बाद में हम डाल देना वही प्याज जो हमने बढ़िया से जूस निकाल कर रखा था उसको। तब देखिएगा आप देख सकते हैं खुद ही कि जूस निकालने से क्या होगा, हमारा जो प्याज पंद्रह मिनट में पकता था वो हमारा पाँच से दस मिनट के अंदर ही पक जाएगा। तो हमें लगभग पाँच पाँच दस मिनट की आराम मिल जाएगी, सुबह जल्दी होती है ना इस वजह से। तो देखिए इस तरह से हम भून लेंगे, मगर प्याज के उस पानी को फेंकेंगे नहीं। आगे देखिएगा कहाँ हम इस्तेमाल करने वाले हैं, जिससे कि सब्जी का स्वाद बढ़ ही जाएगा, ख़राब नहीं होगा। तो ये देखिए इस तरह से हम भून लेंगे। प्याज इस तरह से जल्दी भुनने लगता है। तो देखिए ट्रांसपेरेंट दिखने लगा प्याज, अच्छे से ब्राउन हो गया है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें डाल देना है सूखे मसाले, जो जैसे अब सिंपल ज़्यादा मसाले नहीं ऐड करेंगे, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, बस दो ही मसाले हम ऐड करेंगे। ये देखिए धनिया पाउडर एक स्पून, एक स्पून हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और क्या अब वही जो प्याज का पानी लिया था बस वही हमें इसमें डाल देना है। देखिए अगर आप प्याज इसके साथ पकाते तो क्या होता है, प्याज के साथ जूस भी पका लेते तो बहुत टाइम लगता है प्याज भूनने में भुनने में। उसके बाद जब साबुत मसाले आप सॉरी आप जब ड्राई मसाले डालते तो उसमें भी पानी डालते तो उसका मेहनत बच जाती, मतलब लग जाती ज़्यादा। तो इसलिए हमने वही प्याज का पानी ही यूज़ कर लिया है अपने मसालों को पकाने के लिए। तो अब क्या करेंगे, हम अच्छे से पका लेंगे मसाले। तो देखिए मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है, पक गए अच्छे से मसाले। तो हम अपना कटहल डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स करेंगे।
ये देख सकती हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे क्या, नमक। ये देखिए टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे अच्छे से। और अब हम इसे मिक्स करके पकाएंगे। तो देखिए हम इसकी ड्राई यानी सूखी सब्जी बनाने वाले हैं। तो क्या करना है, पहले इसको हमने फ्राई कर लेना है अच्छे से मसाले के साथ, जिससे कि मसाले की अच्छी सी कोटिंग हो जाए और मसाला भी अच्छे से आ जाए। तो इसमें ज़्यादा नहीं पानी डालेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक कप पानी डालेंगे, क्योंकि कटहल हमारा जो है वो कच्चा है, बिल्कुल भी बॉयल नहीं किया है, कच्चा है। तो इसमें थोड़ा सा पानी लगेगा कटहल पक, पकने के लिए। तो पानी हमें इतना डालना है जिससे हमारा कटहल अच्छे से पक जाए, कुक हो जाए, जले नहीं। तो ये देख सकते हैं इस तरह से ढक के पका लेंगे। तो देखिए बॉयल आ चुका है। तो इसी तरह से बीच बीच में हम चला कर देखते जाएंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस कटहल को पकने में, बहुत ज़्यादा टाइम है कि दस मिनट लगेगा। ये देखिए इस तरह से हम ढक कर पका लेंगे और उतना पानी लेना है जितने में हमारा अच्छे से कटहल कुक हो जाए। ये देखिए इस तरह से ये देख सकती हैं। तो ये हमारा कटहल अच्छे से कुक होने लगा है। तो बीच बीच में बस इस तरह से हम चला देंगे। तो देखिए हमें ड्राई बनाना है, तो इसमें जो पानी है ये भी सूख जाएगा। तो ये कटहल हमारा पक चुका है, मगर इस पानी को भी थोड़ा सा सुखा देना है, और जिससे थोड़ा बहुत अगर रह भी जाएगा, कटहल कच्चा होगा तो ये पानी सूखते सूखते हमारा बन जाएगा। तो देखिए ड्राई कटहल बनकर तैयार हो गया है, ये देख सकती हैं। और आप पानी देख सकती हैं, इसमें पानी भी नहीं रह गया है। और एक बात, जो कटहल बॉयल करके आप बनाते हैं वो बहुत ज़्यादा मैशी हो जाता है, और ये इस तरह से कटहल बनाने पर बहुत ज़्यादा मैशी नहीं होता है और हमारा कटहल कच्चा भी नहीं है। तो देखिए चलिए इसे सर्व करते हैं। ये देखिए गाइस, बहुत यम्मी टेस्टी डिलीशियस एकदम बन करके तैयार हुआ है हमारा कटहल। ये देखिए पूड़ी चपाती किसी के साथ भी खाइए, क्योंकि कटहल तो इस समय गर्मी के मौसम में आता है और हम मौसम की सब्जियां ना खाएं तो ऐसा नहीं हो सकता। तो ये देख सकते हैं बहुत यम्मी टेस्टी बनकर तैयार है। अगर आप पसंद आई हो वीडियो तो।